इतिहास में बहुत से ऐसे हादसे हुए हैं जो अगर ना होते तो जाने क्या होता? दुनिया का रुख क्या होता? इंसानियत की तारीख क्या आज से अलग होती? अगर डाइनसार का अंत ना हुआ होता तो क्या होता? इसी टॉपिक पर आज की वीडियो में हम बात करेंगे बताया जाता है कि करीब 6,60,000,000 पहले एक एस्टेरोइड हमारी धर्ती से टकराया था इस टकर से जितनी उर्जा निकली थी वो हिरोशीमा पर गिराएगे एटम बंप से 10 अरब गुना ज्यादा थी एस्टेरोइड के टकराने से सैंकडो मिल दूर तक आग का एक गोला फैल गया था इस टकर से सुमंदर में सुनामी की प्रले कारी लहरे उठी थी जिनोंने आदी से ज़्यादा दुनिया में तबाही मचा दी थी ये कयामत के आने जैसा था हमारे वायू मंडल तक में आग लग गई थी 25 किलो से ज़्यादा वजन का कोई जानवर इस प्रले में जिन्दा नहीं बचा कयामत इसे ही तो कहते हैं कि एस्टेरोइड की टकर से धर्ती पर जीवों की 90% नसलें हमेशा के लिए खत्म हो गई इसी प्रले के चलते विशालकाई डाइनसौर की तमाम नसलें तबाह हो गई थी मगर आज वग्यानिक ये सोचते हैं कि अगर वो एस्टेरोइड धर्ती से ना तकराया होता तो क्या होता वग्यानिकों का मानना है कि अगर वो एस्टेरोइड कुछ समय पहले या बाद में धर्ती से तकराता तो या तो वो अटलांटिक महासागर में गिता या फिर परशांत महासागर में इससे धर्ती पर तबाही का असर बहुत कम पढ़ना था अगर ऐसा होता तो डाइनासौर की नसल हमेशा के लिए खत्म ना होती कुछ डाइनासौर आज भी जिन्ता होते हालां कि उसके बाद भी धर्ती ने कियामत के कई मंजर देखे शायद उन में से भी कुछ बरे डाइनासौर बच जाते पर विकास के सिधानत के मताबिक डाइनासौर को भी बचे रहने के लिए धर्ती के बदलते महौल के हिसाब से खुद को ढालना पड़ता तब हो सकता है कि कुछ डाइनासौर हमेशा के लिए खत्म हो जाते और शायद कुछ नसले बच भी जाती और अगर जो डाइनासौर बच जाते तो क्या वो इंसानों के बराबर अकलमद होते क्या फिर इंसान और डाइनासौर साथ साथ धर्ती पर रहते इस बात की कलपना दो हियार पंदरा में बनी फिलम दा गुड डाइनासौर में की गई है डाइनासौर करीब 23 करोड साल पहले विक्सित हुए थे वग्यानिकों ने अब तक मिले कंकालों की मतर्स से डाइनासौर की करीब एक हैयार नसलों का पता लगाया है इन में से कुछ शाकाहारी थे तो कुछ मासाहारी जादा तर डाइनासौर विशाल अकार के हुआ करते थे मगर कुछ इनसानों से भी शोटे थे डाइनासौर चार पैरों वाले भी होते थे और दो पैरों वाले भी कुछ परजातियां उड़ भी सकती थी ये पूरी दुनिया में पाए जाते थे डाइनासौर की कुछ नसलों के कंकार भारत में भी मिले हैं जो जवाला मुखी के लावा की वज़े से खत्म हो गए थे कई विग्यानिक मानते हैं कि सारे शे करोड साल पहले अगर एस्टेरोइड धरती से नहीं भी टकराया होता तो भी डाइनासौर का युग खात्मे के कंकार पर पहुँच जाता सिर्फ कुछ ही पर जाती है आज जिन्दा होती डाइनासौर ने अपने दोर में बहुत बुरा भक्त जेला फिर भी उनकी सेंकडों नसलें पची रही थी 16 क्रोड साल तक डाइनासौर का धरती पर राज रहा था विकास की परक्रिया में ये इतना असान नहीं था वो धरती के बदलते महौल के हिसाब से खुद को ढालते आ रहे थे तो अगर डाइनासौर आज भी जिन्दा होते तो उनके लिए चुनौतियां क्या क्या होती पहली चुनौती तो धरती के बदलती आवो हवा होती उनके दोर में धरती का तापमान आज से आठ डिग्री सेल्सियस जादा था तब आज से ज़्यादा जंगल थे जिनसे उन्हें असानी से चारा मिल जाता था इस महौल में कुछ साहिरोपाइट डाइनासौर जिन्दा रह जाते वो आज की गायों के बराबर होते ऐसे कुछ डाइनासौर के जिवाशम यूरोप में मिले हैं आज से करीब साड़े तीन करोड साल पहले दक्षिन अमेरिका अंटार्टिका से अलग हो गया था अंटार्टिका पर भारी बरफवारी की वज़र से धर्ती के कई हिससे सूख रहे थे जंगलों की जगए घास के मैदान विक्सित हो रहे थे उसी दोर में घोरे जिराफ जैसे जीव विक्सित हो रहे थे वेग्यानिक मानते हैं कि डाइनसौर की कुछ नसलें भी इसी तरह अपने आप को बदल कर बचाने में कामया हो सकती थी शायद वो आज के दरियाई घोरे या गैनों जैसे होते धेर सारे दान्तों वाले हाईडरोसौरस के जिवाशम हमें मिले हैं जिनके एक हैयार दान्त हुआ करते थे जबकि आज के घोरों के 40 दान्त ही होते हैं अब जिसके पास इतने दान्त हो उसके लिए चारा यानि घास चबाना असान होगा डानासौर की आँखें भी तेज हुआ करती थी इसलिए वो अपने करीब आते खत्रे को भी दूर से ही पहचान लेते इसलिए आज के घोरों या गायों के मुकाबले उनके बचने की उमीद ज़ादा थी कुछ उडने वाले डानासौर आज के चमगातरों की तरह ही तो क्या उनके शिजीर के साथ साथ उनका दिमाग भी विक्सित होता क्या उनकी अकल इनसानों के बराबर या उनसे ज़्यादा होती अगर ऐसा होता तो शायद वो आज इनसान की बनाई फिल्मे साइंस फिक्शन फिल्मों में दिखने वाले एलियन जैसे होते पर ये सब तब होता अगर वो एस्टेडॉइड धर्ती से ना टकराया होता पर हकीकत में ऐसा हुआ था और डाइनासार खतम हो गए थे आज की ये रोमांचिक वीडियो आपको कैसी लगी हमें कॉमेट करके जरूर बताएं और ऐसी ही इंटरस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें